हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Upchar Nuskhe में। हम Upchar Nuskhe चैनल में रोजाना एक लेटेस्ट वीडियो अपडेट करते हैं। अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आप Upchar Nuskhe चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को क्लिक करें, जिससे आपको हमारे द्वारा अपलोड की गई वीडियो सबसे पहले देखने को मिले। Rasoighar se jude कुछ असरदार vastu tips. वास्तुशास्त्र को घर की समृद्धि और शांति के लिए बहुत ही उपयोगी माना जाता है। बहुत से लोग हैं जिनका वास्तुशास्त्र में बहुत अधिक विश्वास है और ये लोग किचन और घर से जुड़े वास्तु नियमों का पालन भी करते हैं। वास्तुशास्त्र विज्ञान पर आधारित होता है। इसमें दिशाओं के अनुसार घर और घर में रखे सामान को किस स्थिति में रखना शुभ होगा ये बताया जाता है। रसोई को घर का सबसे मुख्य और अहम हिस्सा माना गया है। वास्तु अनुसार घर में रसोई का निर्माण करते समय कुछ बातें बेहद ही खास होती हैं, जिन पर अमल करना बहुत ही जरूरी हो जाता है। तो आइए जानते हैं कि घर के किचन से जुड़े कुछ जरूरी vastu tips के बारे में। वास्तुशास्त्र अनुसार किचन की सही दिशा। घर में किचन या रसोई घर की सही दिशा होना बहुत ही जरूरी होता है। वास्तुशास्त्र अनुसार घर में रसोई घर दक्षिण पूर्वी कोने या फिर आग्नेय कोण में होना चाहिए। अगर इन दिशाओं में किचन बनाना संभव ना हो तो आप रसोई को वायव्य कोण या फिर उत्तर पश्चिम कोण में भी बना सकते हैं। वास्तु अनुसार दक्षिण पश्चिम, उत्तर और ईशान कोण किचन के लिए सही नहीं माने गए हैं। रसोई में खाना पकाने की सही दिशा। किचन घर का एक महत्वपूर्ण हिस्सा होता है, इसीलिए वास्तुशास्त्र में इसकी एक सही दिशा बताई गई है। किचन सही दिशा में होने के साथ ही किचन में खाना पकाने वाला चूल्हा या फिर गैस बर्नर पूर्व दिशा में होना अच्छा माना जाता है। वास्तुशास्त्र में बताया गया है कि खाना पकाने वाले का मुंह पूर्व दिशा में होना काफी शुभ होता है। रसोई घर में पानी और सिंक की उचित दिशा। वास्तु अनुसार कहा जाता है कि किचन में सिंक और पानी का स्थान चूल्हे से दूर ही होना चाहिए, क्योंकि आग और पानी को आपस में एक दूसरे का विरोधी माना गया है। आग और पानी का साथ होना शुभ नहीं होता। इससे परिवार के लोगों के बीच मतभेद की स्थिति पैदा हो सकती है। किचन में बर्तन धोने की जगह किचन के उत्तर पूर्वी दिशा में होना वास्तु अनुसार बहुत ही शुभ माना गया है। बिजली से चलने वाले उपकरणों की उचित दिशा। रसोई घरों में आजकल बिजली से चलने वाले उपकरणों का प्रयोग बहुत होता है। यदि किचन में बिजली से चलने वाले सामान को सही दिशा में रखा जाए तो वास्तु अनुसार इसे काफी शुभ मानते हैं। वास्तु अनुसार फ्रिज या रेफ्रिजरेटर को दक्षिण पश्चिम दिशा में रखना बहुत ही शुभ बताया गया है। एग्जॉस्ट फैन रसोई की पूर्वी दीवार या फिर दक्षिण पूर्वी कोने की दीवार में लगाना शुभ होता है। इसके अलावा वास्तु अनुसार दूसरे उपकरणों को रसोई घर की दक्षिण पूर्व दिशा में रखना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको हमारे द्वारा दी गई ये सभी जानकारियाँ पसंद आई हों तो आप Upchar Nuskhe चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें।